ऐसे जूस की दुकान चलाने वाले चंद साल में ही बीस हजार करोड़ रुपए का मालिक हो गया। महादेव ऐप के जरिए दुनिया भर में लोगों को चूना लगाने के पीछे केवल दो मास्टरमाइंड हैं, सौरभ चंद्राकर और रवि उप्पल। इन दोनों ने ही मिलकर इस ऐप को शुरू किया था। बताया जा रहा है कि महादेव ऐप का घोटाला करीब पाँच हजार करोड़ रुपए है। कैसे सौरभ चंद्राकर ने अपने दोस्त रवि उप्पल के साथ मिलकर लोगों को चूना लगाया और फिर यूएसए को अपने काले कारोबार का गढ़ बना दिया। लेकिन उससे पहले सौरभ चंद्राकर के बारे में बताते हैं कि कैसे छत्तीसगढ़ में जूस की दुकान चलाते चलाते सट्टेबाजी का सौदागर बन गया। कुछ साल पहले तक छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में सौरभ चंद्राकर जूस फैक्ट्री के नाम से जूस की दुकान चलाता था। अब रोड साइड जूस चलाने वाले की आय तो सीमित होती है, लेकिन सौरभ चंद्राकर को कुछ बड़ा करना था, मोटा पैसा कमाना था। पहले तो उसने अपनी जूस की दुकान को ही फैलाना शुरू किया। छत्तीसगढ़ के कई शहरों में जूस फैक्ट्री नाम से दुकानें खुली। कहानी यहाँ से मोड़ लेती है। सौरभ चंद्राकर को जूस बेचने के साथ साथ सट्टा खेलने की भी आदत थी। पहले वो ऑफलाइन सट्टा खेलता था, लेकिन कोरोना की वजह से ऑनलाइन सट्टा खेलने लगा। लॉकडाउन के दौरान उसने सट्टेबाजी ऐप बनाने का फैसला किया और फिर यहाँ एंट्री होती है रवि उप्पल की। दोनों ने मिलकर कोरोना काल में सट्टेबाजी के लिए एक ऐप बनाया, जिसका नाम महादेव ऐप नाम दिया। ये ऐप सोशल मीडिया पर इस तरह फैला कि कुछ ही दिनों में करीब 50 लाख लोग इसके मेंबर बन गए, क्योंकि देश में ऑनलाइन गेमिंग का क्रेज चरम पर है। बच्चे, युवा से लेकर बुजुर्ग इसकी गिरफ्त में है, जिससे महादेव ऐप जैसे ठगों की दुकानें चल पड़ी। महादेव ऐप का सूत्रधार 28 साल के सौरभ चंद्राकर छत्तीसगढ़ का रहने वाला है और उसने सबसे ज्यादा छत्तीसगढ़ के लोगों को ही चूना लगाया है। पिछले साल जब ईडी ने इसकी जांच शुरू की तो घोटाले का आकार देख सब हैरान रह गए। गेमिंग ऐप के बैंक खाते से पिछले एक साल में कुल पाँच हजार करोड़ रुपए की लेन देन की गई। यही नहीं, इस मामले में सबसे ज्यादा गिरफ्तारियां भी छत्तीसगढ़ से हुई है।